जिला मंडी टैक्सी एकता संगठन वोज नीजीवा सप्रेटर यूनिन ने केंदर सरकार दोरा लागू की गए नई परमटनीती की बिरोध में एबम क्रोना काल के दुरान टैक्सों को माफ ना किये जाने और कारेशिल पूंजी को जारी करने हितू अतरिक जिला दंडातिकार इस दुरान टैक्सी यूनिन के परधान सुरेश बरवाल ने कहा कि टैक्सी चालकों ने करोना काल के दुरान पूरे परदेश में आपास्तिती में भी अपनी सेवाईं दी हैं इसके बावजूत केंदर बो परदेश सरकार ने राहत देने की बिजाए महंगाई के बोस्तले दबा दिया है, उन्होंने कहा कि केंद्र सरकार दोरा लागु कीगी नए रास्टिय परमिट नीती जिसमें पारिटी इंशोरंस को गाड़ी लेतेस में मातर एक ही बार लेने अपरेटरों के लाइसेंस को नौन अपरेटर LMB करना सरकारी भिवाग का टेंडर एक आदमी को ना देकर स्वंदित बो नजदीकी यूनिन को देना और गाड़ी आक की आरसी पर बैंक का नाम डालने पर अतरिक चार्ज देना आदी शामिल है उन्होंने कहा कि टेक्सी यूनिन द्वारा बार बार सरकार से अपनी मांगों को लेकर गोहार लगाई गई है लेकिन समस्याओं को अनसुना किया जा रहा है उन्होंने कहा कि टैक्सी अपरेटरों ने निर्ने लिया है कि नीजी वस अपरेटर यूनिन की तर्जबर 3 मई से मंडी जिला में टैक्सी अपरेटर अपनी सेवाइं देना अनिश्चित काल के लिए बंद कर देंगे पहले भी 7-8 महिने से संगर्शिल हैं ट्रांस्पोर्टरों की मांगे हैं बस वालों की है टैक्सी वालों की है तो ग्यापन सौंपा क्यूं है आपको वो जनकारी दे दें जैसे कि आपको पता है कि पूरा विश्व इस समय करोना जैसी खतनाक महमारी की चपेट में है प्रतेक देश में हमारे देश में भी सरकारों का हमने सयोग किया सरकार ने कहा आप सयोग कीजिए क्रुशल टाइम है बहुत बुरा समय चल रहा है हमने वो सारा सरकार के नियम पालन किये अपने जो आपातकालीन सेवाएं भी सरकार को समय समय पर दी हुआ क्या भारत को छोड़के आप किसी भी देश में देख लीजिए सरकारों ने हमेशा जनता के हित्वी बात की तब का कोई भी था चाहे करमचारी था, स्टूडेंट था, निजी काम करने वाले लोग थे विभिन सरकारों ने उनके पक्ष में काम किये लेकिन हमारी भारत सरकार ने इस दोरा ने एक ऐसा काम कर दिया जिस वज़ा से आज इस करोना काल में भी हम आप लोगों के सामने यहाँ पे आये हैं सरकार ने क्या किया, जो राश्ट्रिय परमिट टेक्सी गाडियों का सालाना 500 रुपे लगता है वो बढ़ा कर 25,000 और 75,000 रुपे कर दिया तो आज हम सरकार को इस ग्यापन के मादियम से पूछना चाते हैं कि ऐसी कौन सी कमाई जो टेक्सी चालक ओपरेटर पिछले डेड़ साल से बेरोजगार है जिसको परिवार का खर्च चलाना मुश्किल है जो घर का राशन नहीं जुटा पर रहा है स्कूली बच्चों अपने स्कूल जो बच्चों को बढ़ाते हैं उसकी फीज नहीं दे पा रहे हैं तो ऐसा कौन सा फार्मूला लगा दिया कि वो 500 रुपे बढ़ाकर 75,000 रुपे कर दिया तो हम सरकार से पूछना चाहेंगे कि कहां तो हमारी सरकार को इस समय में लोगों को रिलेक्सेशन देनी चाहिए थी पुछले टेक्स माफ करने चाहिए थे पेसेंजर टेक्स हैं, टोकन टेक्स हैं हमारी खड़ी-खड़ी गाड़ियों की एक-एक साल की इंश्रेंस से खतम हो गई 30, 35, 40, 40,000 पे पुरानी गाड़ियों की इंश्रेंस आज हम करवा रहे हैं वो खतम हो रही है तो ऐसी कौन सी कमाई हमने कर ली जो आप हर साल 25 और 75 जार पया टेक्सी ओपरेटरों से बसूल लेंगे हमारा सवाल ये है तो हम इस ग्यापन के माध्यम से भी हमने माननी राश्टपती महुदे को भी बेजा है डिपार्टमेंट आफ ट्रांसपोर्ट जो है हिंदूस्तान में उन्हें भी ये चिठी लिखी है हम मांग करते हैं कि जल्द से जल्द इसमें कोई ओफ्शन बनाए जाए मैं आपकी जानकारी के लिए बदार से 5000 टेक्सी आइसी हैं जो इंटर स्टेट चलती हैं इंटर स्टेट मतलब हिमाचल से बाहर किसी अन्ने राज्य में जाती हैं नैशनल परमिट के नाम पे तो हम सरकार से मांग करते हैं या इस कानून को निरस्त किया जाए अगर निरस्त नहीं कर सकते तो इसके खिलाफ आने वाली तीन तारिक को तीन मई जब हिमाचल के बस उपरेटरों ने अपनी मांगों को लेकर हरताल बुलाई है उसी तीन तारिक को उसी तर्ज पर हम अभी हमने मंडी जिला में किया है मंडी जिला के बॉर्डर हम सवारी वाहनों के लिए बंद कर देंगे ना यहां से कोई टेक्सी बाहर जाएगी तो यह हम सरकार को आगा करना चाहते हैं बात करना चाहते हैं तो बुला लीजिए हम तहीं दिल से स्वागत करेंगे लेकिन जैसा मैंने आपको उता है पिछले साही मिल पाया है तो आज हम यहां पर यही जिला मंडी टेक्सी एकता संगठिंग तरफ से गोशना करते हैं कि आने वाली तीन मैं को जिस तरह बसों की अड़ताल है उस तरज पर हम अनिश्चित काल के लिए जिला मंडी की टेक्सीयों को खड़ा कर देंगे